दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? एक बार फिर से वेलकम है आपका मेरे YouTube channel study with yogesh में। आज हम लोगों का रूस की क्रांति भी कंप्लीट हो जाएगा और उसी के साथ विश्व इतिहास की जो सबसे तीन बड़ी क्रांतियां उसके आपके सिलेबस में दी हुई है, फ्रांस की क्रांति, अमेरिका गृह युद्ध और या अमेरिका का स्वतंत्रता संग्राम या तीसरा रूस की क्रांति, तीन के तीन हमारे तैयार हो जाएंगे। और जो आज की वीडियो होगी वो आपकी तथ्य पे आधारित भी होगी और उसका थोड़ा सा जो कॉन्सेप्ट वाला पोर्शन है दोनों मिला के आप लोगों को इसको तैयार कर लेना है। दोनों तीनों टॉपिकों को आपको सही से तैयार करना होगा, ठीक है। थोड़ा सा वीडियो लेंदी जा सकती है, हो सकता है कि चालीस मिनट तक जाए आज, क्योंकि आज मैं इसको एंड करने की सोच रहा हूँ तो हमारा एक कंप्लीट हो जाएगा। कल जो है आपका संडे लाइव क्विज नहीं होगा और आपके लिए एक बहुत बेहतरीन मोटिवेशनल वीडियो मैं लाने का प्रयास करूंगा, ताकि वो अभी से यानी आपके एग्ज़ाम तक आपका क्या करे, वो जो आपका इम्यूनिटी सिस्टम है बेहोशी के अगेंस्ट उसको बढ़ा के रखे, ठीक है। क्योंकि अगर आप अभी से मोटिवेशनल होंगे, मोटिवेशन आपको मिलेगा, आप पढ़ेंगे, आप जोर लगाएंगे, यानी बेहोशी के अगेंस्ट आपका क्या होगा, इम्यूनिटी बढ़ जाएगी। तो हम लोगों ने वो चीज़ क्या करनी है, कंप्लीट करनी है, ठीक है। कल आप एक मोटिवेशनल वीडियो के लिए तैयार रहना। आज का जो सेशन होगा इसको मैं शुरुआत करता हूं और इसको शुरू करने से पहले मैं एक हल्का सा आइडिया आपको एक चीज़ का दूंगा। जैसे कल एक सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी के गठन को लेके मेरे पास थोड़ा सा मैसेज वगैरह आया कि सर इसका इतने में हुआ था, इतने में हुआ। देखिए वो गठन पे मत जाइए क्योंकि वो अलग अलग जगह, 1895 मैंने पढ़ा, मैंने भी देखा, 1897, 98 किसी और ने देखा, कहीं 1903 भी लिखा हुआ है। यानी जो सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी का गठन था 1895 मैंने पढ़ा, आपने किसी ने 1897 या 98 बताया, उसको ब्रैकेट में आप लिख लीजिए, उसी के 97 लिख लीजिए उसको। तीसरा 1903 भी लिखा है कहीं पे, तो कहीं आपसे कोई गठन नहीं पूछने वाला, एक समझ के लिए आपको बताया गया था वो। मेरा इंटेंशन ये नहीं कि उसका मैं गठन बताऊं, ठीक है। दूसरी चीज, एक और कमेंट दिख रहा था मैं, सर वो जार्ज है या जार है? ये सब जार हैं, ठीक है। रूस के जो आपके शासक कहलाते थे वो जार कहलाते थे, वो जार्ज निकोलस मत करना, जार करना उसको। हर जगह क्या करोगे आप, जार करोगे, ठीक है। यहाँ जार लिखना है, जार्ज मत करना, अभी करेक्शन कर लो उसको, जार्ज न लिखते हुए जार लिखना है। तो मैं आज के सेशन की क्या करूंगा, शुरुआत करूंगा। देखिए सबसे पहले रूस में जो क्रांति हो रही है इसका सीधा सीधा एक मतलब है, आप सीधे से समझ लीजिए, ये जो क्रांति है राजतंत्र के खिलाफ है। एक तो जो वहाँ सिस्टम है निरंकुश राजतंत्र, दूसरा अर्थव्यवस्था किस प्रकार की हो, मेन चीज है। आप ये मान के चलिए ये रूस की क्रांति होने से पहले यूरोप के देशों में इंडस्ट्रियलाइजेशन हो गया था, यानी औद्योगिकरण हो गया था। अब वो टॉपिक है ही नहीं सिलेबस में, तो मजबूरन मुझे रूस की क्रांति आपको इस तरीके से समझानी पड़ी, वरना बिना औद्योगिकरण के आप रूस की क्रांति नहीं समझ सकते थे। एक हिंट दे रहा हूँ, उसको सुने रहना। यूरोप में औद्योगिकरण शुरू हो गया था, यानी उद्योग लग गए थे, बड़े बड़े उद्योगपति वहाँ पर हो गए थे। तो वहाँ क्या होता था, श्रमिकों का शोषण हो रहा था, यानी जो लेबर क्लास था उसका वहाँ पे शोषण होता था, चाहे उसको कितने ज़्यादा काम के घंटे मिलते थे, बारह बारह चौदह चौदह अठारह अठारह घंटे उनको इंडस्ट्री में काम करना होता था। उसके कंपैरिजन में उसकी सैलरी बहुत कम थी, यानी मेहनत सारा मजदूर वर्ग यानी लेबर यानी श्रमिक वर्ग कर रहा था और पूंजीपति उसका क्या उठा रहा था, फायदा उठा रहा था, उसका शोषण कर रहा था।
तो बहुत से विचारक हुए, बहुत से राजनीतिक चिंतक हुए, चाहे मार्क्स का नाम लीजिए, लेनिन का नाम, तो लेनिन तो अभी आ रहा है, मार्क्स वगैरह ये कहता था कि सर्वहारा वर्ग यानी जो श्रमिक क्लास है, जो लेबर वर्ग है, उसको एक हो जाना चाहिए और इस उद्योगपति या पूंजीपतियों के अगेंस्ट क्या करना चाहिए, क्रांति करनी चाहिए, इन्हें सत्ता से हटा के, इन्हें उद्योगों से हटा के खुद क्या करना चाहिए, चीज़ों को रन करना चाहिए, सभी लोग एक हो जाइए। यानी ये टोटल क्रांति जो चल रही है, एक तो निरंकुश राजतंत्र के खिलाफ चल रही है, दूसरा वहाँ की जो अर्थव्यवस्था है, वहाँ जो सर्वहारा वर्ग है उसका जो शोषण हो रहा है उसको क्या करना है, अपने अर्थव्यवस्था एक प्रकार की सामाजिक मतलब समाजवाद वहाँ पे स्थापित हो, साम्यवाद स्थापित हो। समाजवाद का ये मतलब कि आप ये मान के चलिए कि समाज में भेदभाव कम हो, साथ ही साथ जो आर्थिक स्थिति है उसमें राज्य के नियंत्रण में हो, यानी राज्य यानी जो सरकार होगी वो आर्थिक गतिविधियों को संचालित करेगी, सभी लोगों को इक्वालिटी के अकॉर्डिंग देखा जाएगा, इक्वल रूप से देखा जाएगा। इस प्रकार का एक कॉन्सेप्ट है। अभी समाजवाद तो आपको पढ़ाना है नहीं, तो आप ये मान के चलिए ये जो आंदोलन हो रहा है, ये क्रांति हो रही है, किसके खिलाफ चल रही है, एक प्रकार से पूंजीपति उद्योगपतियों के खिलाफ चल रही है। और रूस में क्या चल रहा है, इस प्रकार का मॉडल चल रहा है। देखिए हो क्या रहा था रूस की क्रांति में, तीन पार्टियों का नाम बताया था मैंने, ठीक है, उससे आगे नेक्स्ट पॉइंट लिखना आपने, ऐसी लाइन डालोगे। रूस की क्रांति में तीन पार्टियां, एक तो क्या थी, सोशल डेमोक्रेटिक पार्टी का नाम बताया था मैंने, याद कीजिए, social democratic party, democratic party, एक इसका नाम बताया था मैंने आपको, याद कीजिए। और इसका आधार कौन था, किसान वर्ग था, यानी जो सोशल डेमोक्रेटिक नहीं, सोशल रिवोल्यूशनरी पार्टी लिख लीजिए, सोशल रिवोल्यूशनरी क्रांतिकारी, ठीक है, सोशल सोशल रिवोल्यूशनरी पार्टी, यानी जो सोशल क्रांतिकारी या सोशल रिवोल्यूशनरी पार्टी थी, इसका आधार था किसान वर्ग, यानी इसमें इनका सपोर्ट कौन कर रहा था, किसान वर्ग इसका बेस था, ठीक है, किसान वर्ग। और जो किसान वर्ग था, ये सोशल रिवोल्यूशनरी पार्टी वाले चाहते थे कि जो किसान वर्ग है ये क्रांति का क्या करे, नेतृत्व करे, यानी जो क्रांति होगी इनके माध्यम से होगी, ये उसको लीड करेंगे, क्रांति का नेतृत्व करे, ये लोग चाहते थे। दूसरी एक और पार्टी थी, वहां मैंने आपको बताया था मेनशेविक पार्टी का नाम बताया था कल मैंने आपको, जो दो भागों में विभाजित नहीं हुई थी मेन पहले, ठीक है, मतलब जब होगी थी मेनशेविक पार्टी। मेनशेविक पार्टी का जो आधार था वो क्या था, मजदूर थे, यानी औद्योगिक मजदूर जिसको आप लोग कहते हैं, जो लेबर होते हैं, ठीक है, औद्योगिक मजदूर इसका आधार था। और ये लोग जो चाहते थे औद्योगिक मजदूरों को क्रांति का नेतृत्व देना चाहते थे कि ये लीड करें क्रांति को, क्रांति का नेतृत्व इसके माध्यम से। और इनका ये मानना था जो मेंशेविक पार्टी है वो क्रांति किस आधार पे होगी, दो भागों में होगी। पहला चरण जो होगा उसमें बुर्जुआ वर्ग क्रांति करेगा, यानी बुर्जुआ वर्ग मतलब पूंजीपति जो वर्ग होगा वो क्रांति को लीड करेगा और रूस में क्या लाएगा, चेंजेस लाएगा। और दूसरा चरण ऐसा होगा उसका जिसके अंदर क्या होगा, जो औद्योगिक मजदूर हैं वो क्या करेंगे, यानी जो सर्वहारा वर्ग है वो क्या करेंगे, क्रांति का नेतृत्व। तो ये क्या मानते थे, दो भागों में क्रांति होगी। पहले भाग में कौन होगा, बुर्जुआ वर्ग, बुर्जुआ वर्ग यानी पूंजीपति वर्ग लिखना ब्रैकेट में। और दूसरे चरण में कौन करेगा? सर्वहारा वर्ग, सर्वहारा वर्ग। फ्लो चार्ट से ही पढ़ना है, ठीक है। बुर्जुआ वर्ग के यहाँ पे लिख लो प्रथम चरण ब्रैकेट में प्रथम, और ये द्वितीय चरण लिख लो यहाँ पे, द्वितीय चरण में क्रांति होगी। और तीसरी जो थी यहाँ पे पार्टी, इसका नाम था, और यहीं से आपका क्वेश्चन पूछा जाएगा, उसका नाम था बोल्शेविक पार्टी, यानी जिसका संगठन कौन कर रहा था, अब जाके 1917 के आसपास लेनिन कर रहा था, यानी बोल्शेविक पार्टी लिख लीजिए, बोल्शेविक पार्टी। जो बोल्शेविक पार्टी थी इसका नेतृत्व और संगठन अभी लेनिन के हाथ में आ चुका था। और जो बोल्शेविक पार्टी थी उसका ये मानना था कि जो क्रांति होगी केवल और केवल दो चरणों में होगी, इसकी बात तो मानता था मेंशेविक पार्टी के जैसा जो इसका कॉन्सेप्ट था ऐसा तो वो भी मानते थे, लेकिन वो मानते थे कि नेतृत्व केवल और केवल सर्वहारा वर्ग के अंदर होगा, यानी श्रमिक वर्ग जो होगा इसका आधार होगा, ठीक है। तो बोल्शेविक पार्टी क्या मानती थी, क्रांति किसके नेतृत्व में होगी, क्रांति का नेतृत्व केवल और केवल सर्वहारा वर्ग, सर्वहारा वर्ग। जो सर्वहारा वर्ग है ये क्रांति का नेतृत्व करेगा। और यहाँ भी जो क्रांति होगी वो भी कितने चरणों में होगी, दो चरणों में होगी, वो सब हम लोग देख लेंगे, ठीक है। नहीं, क्रांति ये भी मानता था कि दो चरणों में होगी और सर्वहारा वर्ग उसका नेतृत्व करेगा। अब लेनिन ने क्या किया था, बोल्शेविक पार्टी का संगठन मजबूत किया था और इसको नेतृत्व प्रदान करने वाला कौन था, लेनिन था। अगर आपसे पूछता है लेनिन रूस में किस पार्टी से संबंधित था उस टाइम क्रांति के समय, तो बोल्शेविक पार्टी बता देना। तो आपने क्या लिखना है, बोल्शेविक दल को मजबूत व संगठन किया था लेनिन ने। तो पूरा क्वेश्चन लिखना, बोल्शेविक दल को संगठन को, बोल्शेविक दल के संगठन को मजबूत करने वाला नेता कौन था, लेनिन था। जबकि बन तो पहले गया था ये, लेनिन ने इस दल को मजबूत किया था और इसको संगठित किया था। किसने किया था, बोल्शेविक पार्टी को लेनिन ने किया था। पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए, हम फिर आगे को देखते हैं, ठीक है। अब बोल्शेविक पार्टी भी मानती थी क्रांति दो चरणों में होगी और पहले चरण में क्या होगा कि जो क्रांति होगा उसका नेतृत्व तो दोनों चरणों में सर्वहारा वर्ग कर रहा है। पहले चरण में वो क्या करेगा, जो किसान होंगे उनको अपने साथ लेगा। क्या करेगा, मतलब अभी मैं एक बार समझाता हूं आपको, आप इसको पूरा का पूरा नोट कर लीजिए। अब देखिए यहां मैं इरेज कर रहा हूं, ठीक है। जो बोल्शेविक पार्टी है वो भी क्या मान रही थी, क्रांति जो दो चरणों में होगी। बोल्शेविक पार्टी कैसे काम कर रही थी देखो, बोल्शेविक पार्टी इसने क्या कहा, क्रांति इसने भी कहा दो चरणों में होगी। प्रथम चरण में इसने क्या कहा, बोल्शेविक पार्टी ने सभी जो सर्वहारा वर्ग है उसने क्या करना चाहिए, जो यूरोप का पूरा पोर्शन है जहां जहां श्रमिकों का शोषण हुआ है, जहां जहां सर्वहारा वर्ग है, उन सबको एक ले लेना चाहिए। उन सब सबके साथ मिलके क्या करना चाहिए, उद्योगपति या बुर्जुआ वर्ग के खिलाफ आवाज उठानी चाहिए कि हमारा शोषण हो रहा है, हम जो है शोषित हो रहे हैं, इसके खिलाफ आवाज उठाओ। तो बोल्शेविक पार्टी ने पहला जो चरण बताया उसमें बताया था यूरोप के अन्य सर्वहारा के साथ ही संपर्क करें। पहला चरण में क्या बताया, यूरोप के अन्य सर्वहारा वर्ग के साथ, वर्ग के साथ मिलकर क्या करोगे, क्रांति का नेतृत्व करोगे। दूसरे चरण में इसने क्या कहा कि आप लोग ऐसा करना, सेकंड जब स्टेप आएगा जो किसान वर्ग होगा, क्योंकि पहले स्टेप में आपने मिल गई, दूसरे स्टेप में आपको किसानों को साथ लेना है, यानी जो हायर लेवल के किसान होंगे उनको साथ लो, यानी किसानों के साथ मिलकर आपको क्या करना होगा, नेतृत्व करना होगा। बाद में किसान क्या हो जाएंगे, उन पर आपस में फूट पड़ जाएगा और जो निम्न लेवल का किसान होगा उनको उसके बाद आप लोग अपने साथ ले लेना। तो दूसरे चरण में इसने क्या कहा, किसानों को साथ लेके, किसानों के साथ मिलकर, कौन मिलेगा किसानों के साथ, सर्वहारा वर्ग, ठीक है। ये कौन सा था, द्वितीय चरण, द्वितीय चरण। और कुछ समय बाद इनमें आपस में फूट पड़ जाएगी और जो निम्न लेवल के किसान हैं उनके साथ आप मिलकर क्रांति को आगे बढ़ाओगे। ये बोल्शेविक पार्टी का क्या था, मानना था, ठीक है। हमें इतना नहीं, आपने खाली इतना ही लिखना है, बाकी चीजें नहीं लिखनी है। अब देखिए इसने क्या किया, लेनिन ने, जो मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन इसको कर देना, लेनिन ने क्या किया, लेनिन ने तुरंत एक प्रकार की रणनीति बनाई कि क्रांति को हम आगे कैसे बढ़ाया जाएगा। उसको, उसको बोला जाता है two tactics of social democrat, यानी two tactics of social democrat किसकी रणनीति थी, आप बता देना लेनिन की। तो लिखो two tactics of democrat, two tactics, two tactics of social democrat, of social democrat, ये किसने बताया था, लेनिन ने। मतलब एक प्रकार का पैरा टाइप का था, एक प्रकार का निबंध टाइप का था, एक प्रकार का लेख था इसका ये, वो किसका था, two tactics of social democrat, वो लेनिन का था। और इसने अप्रैल 1917 में इसको प्रकाशित किया था और इसीलिए इस घटना को बोला जाता है अपने आप में अप्रैल थीसिस, ठीक है। ये कब आया था, 16 अप्रैल 1917 के आसपास आया था और इसी को बोला जाता है अप्रैल थीसिस। अगर आपसे पूछता है अप्रैल थीसिस नामक घटना किस चीज से संबंधित है, आप बता देना लेनिन के आपका जो ये मतलब वो है क्रांति की रणनीति से। तो इसमें इसने क्या बताया कि क्रांति की रणनीति क्या हो, क्रांति की रणनीति के बारे में लेनिन ने अपने आप में इसके अंतर्गत बताया था। इसी को बोला जाता है अप्रैल थीसिस नामक घटना, ठीक है। और इसने कैसे बताया था, सर्वहारा वर्ग दो भागों में बटेगा। पहले उसने कहा यूरोप के जो सर्वहारा वर्ग हैं, श्रमिक वर्ग है जिसका शोषण हुआ, उनके साथ एक होंगे, वो पूंजीपतियों के खिलाफ आवाज उठाएंगे। दूसरे चरण में जब वो सब एक हो जाएंगे, किसान वर्ग नाराज हुआ रहेगा क्योंकि अब तो पूंजीपतियों की जगह सर्वहारा आ गया, किसान वर्ग का क्या होगा, वो तो अलग है। तो उसने कहा दूसरे चरण में किसानों को साथ लो, बाद में किसानों में फूट पड़ जाएगी क्योंकि किसानों में समानता नहीं है। एक तो हायर लेवल का किसान है वो तो क्रांति में जुड़ गया, वो तो ऊपर के लोगों के साथ मिल गया, जो निम्न का लेवल का किसान है वो परेशान हो जाएगा, तो फूट पड़ेगी, तो आप नीचे के किसानों को साथ लेना, उनको फूट ही पड़ने दो। तो इस प्रकार से इसने अपनी रणनीति यहाँ पे बताई। तो अब देखिए इसने क्या किया, इसको आप नोट कर लेना। मार्क्स एक हुआ करते थे, कार्ल मार्क्स का आपने नाम सुना होगा। मार्क्स मानता था कि जो सबसे पहले क्रांति होगी, यानी जो क्रांति होगी वो कहाँ होगी, जो औद्योगिक देश है। यानी मार्क्स मानता था कि सर्वहारा क्रांति सबसे पहले कहाँ होगी, औद्योगिक देशों में होगी, जो सबसे ज्यादा इंडस्ट्रियलाइज होंगे, ठीक है। मार्क्स क्या मानता था, सबसे पहले सबसे पहले सर्वहारा क्रांति कहाँ होगी? सर्वहारा क्रांति औद्योगिक देश में होगी, यानी जो इंडस्ट्रियलाइज्ड कंट्री है, ठीक है, औद्योगिक देश में सबसे पहले होगी। कौन मानता था? मार्क्स मानता था। लेकिन इसने क्या कर दिया, किसने? लेनिन ने। लेनिन ने क्या कर दिया, इस सर्वहारा जो क्रांति होगी इसको रूस के अकॉर्डिंग, रूस की कंडीशंस के अकॉर्डिंग ढालने का प्रयास किया और इसने ये माना कि रूस में जो है यहाँ की कंडीशन के अकॉर्डिंग सर्वहारा क्रांति होगी और रूस की परिस्थितियों के अनुसार इसको बनाया जाएगा। और ये मानता था कि जो पूंजीवादी व्यवस्था होगी वो अपने आप में एक सशक्त जंजीर है, यानी जो पूंजीवादी जो बुर्जुआ वर्ग की जो सिस्टम है वो बहुत सशक्त जंजीर है और जो सर्वहारा वर्ग है उसको क्या करना चाहिए, इस जंजीर पे जो कमजोर कड़ी इसको होगी उस पर चोट करना चाहिए और चोट करने के बाद इसको तोड़ देना चाहिए। यानी लेनिन ने इस विचारधारा को रूस की परिस्थितियों के अनुसार ढाला, रूस की परिस्थिति के अनुसार ढाल दिया, ठीक है, परिस्थिति के अनुसार। थोड़ा सा कॉन्सेप्चुअल है, मुझे समझ आ रहा है कि आप लोगों को थोड़ा दिक्कत भी हो रही होगी, लेकिन ये चीज़ें ऐसी ही पढ़नी पड़ती तभी इसके फैक्ट आपको समझ आएंगे, ठीक है। मार्क्स कहता था सबसे पहले सर्वहारा क्रांति कहाँ होगी, औद्योगिक देश में, लेकिन लेनिन ने इसके विचार से क्या कहा, रूस की परिस्थितियों के अनुसार इसको ढाल दिया जाएगा क्योंकि रूस उतना इंडस्ट्रियलाइज नहीं था। और उसने इसने ये कहा था, इसी का स्टेटमेंट है कि जो पूंजीवादी व्यवस्था है अपने आप में एक सशक्त जंजीर है। तो पूरा सेंटेंस लिखो, लेनिन ने कहा था कि पूंजीवादी व्यवस्था एक सशक्त जंजीर है, पूंजीवादी व्यवस्था एक सशक्त जंजीर है तथा सर्वहारा वर्ग को इसके कमजोर भाग पे क्या करना चाहिए, चोट करनी चाहिए ताकि वो टूट के बिखर जाए। तो लिखो, लेनिन ने कहा था पूंजीवादी व्यवस्था एक सशक्त जंजीर है तो तथा सर्वहारा वर्ग को इसके कमजोर भाग पे क्या करना चाहिए, अटैक करना चाहिए या चोट करनी चाहिए ताकि वो टूट जाए, ये मानता था, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे जो लेनिन था, लेनिन यहाँ पे अब जम गया था, यानी मार्च अप्रैल के बाद पूरा लेनिन यहाँ स्थापित हो गया था बोल्शेविक पार्टी के माध्यम से। तो लेनिन आखिर सफल क्यों हुआ, लेनिन की सफलता के क्या कारण थे? तो लिखो, लेनिन की सफलता, लेनिन की सफलता क्यों आखिर ये इतना सफल हुआ, ठीक है। इसकी सफलता के अनेक कारण थे, उसमें से पहला क्या था, एक तो समय बहुत उचित पकड़ता था, यानी उचित समय का प्रयोग करता था कि कंडीशन देखता था कि टाइम क्या है, यानी हमें निर्णय कब लेना होगा। तो इसमें पहला लिख लो, उचित समय पर निर्णय लेता था, उचित समय पर निर्णय। अब आप कहोगे सर ये क्या हुआ, उचित समय पर निर्णय का ये मतलब है, जैसे इससे एक बार इसके जो करीबी थे उन लोगों ने जुलाई 1917 में कहा था कि आप सत्ता पे कब्जा कर लीजिए, यानी आप अटैक कर दीजिए, वहां पे हटा दीजिए, बोल्शेविक पार्टी की सत्ता स्थापित कर लीजिए, लेकिन इसने मना कर दिया और इसने अक्टूबर 1917 में क्या कर दिया, सत्ता पे कब्जा करवा दिया बोल्शेविक पार्टी का। तो क्वेश्चन पूछेगा बोल्शेविक पार्टी ने यहाँ पे सत्ता पे कब कब्जा किया, अक्टूबर 1917 के आसपास इसने क्या कर दिया, कब्जा कर दिया लेनिन की पार्टी ने। तो ये उचित समय पर निर्णय लेता था और अक्टूबर 1917 में क्या हुआ था, बोल्शेविक पार्टी, बोल्शेविक पार्टी का नियंत्रण, ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ठीक है। पार्टी का नियंत्रण स्थापित हो गया रूस में अच्छी खासी मात्रा में, चल तो पहले से रहा था तो उचित समय पर निर्णय। दूसरा, ये बहुत ज़्यादा अवसरवादी था, यानी अवसरवादी का मतलब अपने फायदे के लिए गठबंधन भी कर सकता था, चाहे इसके क्यों ना दुश्मन हो, अवसरवादी था, ऐसा लिख लीजिए, ठीक है। खाली अवसरवादी समझ जाना, इतना डिटेल नहीं लिखना है हमने, क्योंकि ये अपने फायदे के लिए कहीं भी गठबंधन करने को तैयार था। तीसरा, ये अपने प्रतिपक्षी यानी जो इसका खिलाफ होगा उसके खिलाफ क्या था, ये बहुत ज़्यादा आक्रामक था, यानी प्रतिपक्षी के खिलाफ, यानी प्रतिपक्षी जो होंगे उनके खिलाफ ये आक्रामक नीति अपनाता था, प्रतिपक्षी के खिलाफ आक्रामक नीति अपनाता था, ठीक है। ये इसकी सफलता के अनेक कारण थे, हमने ये सब चीज़ें नहीं देखनी है। अब मेन चीज़ ये आता है कि सत्ता में आ गया, सपोज बोल्शेविक पार्टी वहाँ सत्ता में बैठ गई, तो ये अपने आप में लेनिन पहले जैसा नहीं रहा और इसने बहुत से रूस में क्या करना शुरू कर दिया, सुधार करने शुरू कर दिया। और पहला इसका जो सुधार था वो था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान जहाँ रूस को हानि हो रही थी, क्षति हो रही थी, तो इसने युद्ध की समस्या का निराकरण निकाला। और अगर क्वेश्चन पूछता है लेनिन ने प्रथम विश्व युद्ध की समस्या के निराकरण हेतु किस देश के साथ हाथ मिलाया था, जो जर्मनी के साथ, और इसने जर्मनी के साथ हाथ मिलाया। और जर्मनी ने अब ऐसे इजीली तो हाथ नहीं मिलाएगा, उसको लॉस हुआ था युद्ध में, बहुत ज़्यादा उसकी आर्थिक क्षति हुई थी, तो उसने कहा कि आप अपना जो यूरोप का भाग है, जो रूस में पहले यूरोप का हिस्सा भी आता था, उसका एक बट्टे चार यूरोपीय भाग हमें दोगे युद्ध क्षति के रूप में, तब हमें आप क्या करेंगे, हाथ मिलाएंगे। तो इसने क्या क्या काम किया, देखो आप देखो, सत्ता में आने के बाद लेनिन के कार्य, सत्ता में आने के बाद लेनिन के रचनात्मक कार्य, सत्ता में आने के बाद लेनिन के रचनात्मक कार्य, पहले लिखो युद्ध समस्या का निराकरण, युद्ध समस्या प्रथम विश्व युद्ध है, ठीक है, का निराकरण, निराकरण। और इसके नीचे इसने क्या किया, जर्मनी के साथ, क्योंकि ये नहीं चाहते थे कि अब हम युद्ध में उलझे रहें, जर्मनी के साथ समझौता, जर्मनी के साथ समझौता कर लिया इसने। और जर्मनी के साथ जो समझौता था, अभी क्या हुआ था वो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में बताऊंगा, ठीक है। तो इसके बदले जर्मनी ने क्या कहा, आपका जो यूरोप का हिस्सा है, जैसे आप रूस देखोगे उसके जो वेस्ट की ओर आओगे तो आपको यूरोपियन भाग दिखेगा, तो यूरोप के एक बट्टे चार भाग हमें देना होगा, तो एक बट्टे चार यूरोपीय भाग जर्मनी को देना पड़ा, एक बट्टे चार यूरोपीय भाग जर्मनी को। क्यों? युद्ध मुआवजे के रूप में कि हमें लॉस हुआ है, आप इतना पोर्शन हमें अपने यूरोप के हिस्से का दो, तो एक बट्टे चार यूरोपीय भाग किसको दिया इसने, जर्मनी को। दूसरा इसने क्या किया, भूमि का पुनर्वितरण किया। मैंने आपको क्या बताया था, भूमि का पुनर्वितरण नहीं हो सका था, तो भूमि का इसने पुनर्वितरण किया, किसमें, किसानों के बीच, यानी इसने किसानों को क्या दे दी, भूमि दे दी, और जिससे किसान वर्ग इससे क्या हो गया, खुश हो गया, इसको किसानों का भी सपोर्ट मिल गया। और तीसरा इसने जो आतंक और रियायत की नीति अपनाई थी वो मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, आतंक व रियायत की नीति अपनाई इसने। अगर आपसे पूछता है आतंक व रियायत की नीति किससे संबंधित है, रियायत की नीति वो किससे संबंधित है? लेनिन से संबंधित है। अब आतंक व रियायत की नीति में क्या किया था इसने? आतंक के तहत इसने अपने दुश्मनों को समाप्त करने के लिए इसने एक नीति अपनाई थी, आतंक व रियायत। आतंक की नीति के तहत इसने अपने दुश्मनों के लिए चेका नामक पुलिस गुप्त संगठन बनाया था। तो आप लिख लो, आतंक की नीति के तहत इसने चेका नामक गुप्त संगठन, चेका नामक पुलिस गुप्त संगठन बनाया था, पुलिस गुप्त संगठन अपने दुश्मनों के खिलाफ। ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना कि चेका नामक गुप्त संगठन किससे संबंधित है, लेनिन से संबंधित है, ठीक है। और दूसरा इसने क्या किया था, रियायत नीति के तहत अल्पसंख्यकों को पहचान दिलाई थी। दूसरा लिखो, रियायत नीति के तहत अल्पसंख्यकों को पहचान दिलाई थी। देखिए नीति के तहत क्या किया, अल्पसंख्यकों को पहचान दिलाई, ठीक है, रियायत नीति, इसके तहत क्या किया इसने, लिखो अल्पसंख्यकों को पहचान दिलाई, अल्पसंख्यकों को पहचान को पहचान, क्योंकि जो यूरोप रूस में अलग जगह से थे, जो कम मात्रा में थे, उनको उनका आइडेंटिटी दिलाई, अल्पसंख्यक को पहचान दिलाई। तो आतंक और रियायत की नीति लेनिन से संबंधित है, ये याद रखना है, ठीक है। ये सारा पोर्शन था लेनिन से संबंधित, जो कि आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो अब आते हैं इसके फायदे क्या हुए, दो तीन मिनट का है, उसके बाद हम टोटली फैक्ट क्वेश्चन देखते हैं। तो आप देख लीजिए इसने क्या क्या फायदा दिलाया। तो देखिए इसके बाद इसने एक और चीज़ की, यहाँ पे रूस में नई आर्थिक नीति अपना दी। यानी पहले क्या था, राज्य के अंदर अर्थव्यवस्था चलती थी, जब निरंकुश राजतंत्र था। मैंने कहा था यूरोप का जो इंडस्ट्रियलाइजेशन था वो राज्य नियंत्रित था, जबकि प्राइवेट लोग उसका विरोध कर रहे थे। तो इसने एक नई आर्थिक नीति अपनाई। लेनिन ने नई आर्थिक नीति कब लागू की, लिखो नई आर्थिक नीति लागू, लेनिन द्वारा नई आर्थिक नीति लागू कब की गई, 1921 में। और इसमें इसने क्या किया, जो टोटल इकोनॉमी थी रूस की, उसका 91% भाग किसको दे दिया, निजी सेक्टर यानी प्राइवेट सेक्टर को दे दिया। यूरो रूस की अर्थव्यवस्था का इक्यानवे प्रतिशत भाग पूरा लिखना, रूस की अर्थव्यवस्था का इक्यानवे प्रतिशत भाग निजी हाथों में यानी प्राइवेट सेक्टर को, निजी हाथों में यानी प्राइवेट सेक्टर को दे दिया इसने, इसने ये सब किया, ठीक है। अब देखना है रूस की क्रांति से क्या फायदे हुए, यानी रूस की क्रांति के क्या हमें क्या क्या विश्व को दिया वो देखना है। पहला पॉइंट लिखो रूस की क्रांति के मतलब देन, देन में लिखना है आपने, ठीक है। रूस की क्रांति की क्या देन थी, पहला पॉइंट आपने इसके अंदर लिखना है विश्व की पहली सर्वहारा क्रांति इसको माना जाता है रूस की क्रांति का। अगर क्वेश्चन पूछेगा विश्व की पहली सर्वहारा क्रांति, विश्व की पहली सर्वहारा क्रांति यानी लेबर वर्ग की जो थी, ठीक है, सर्वहारा क्रांति, विश्व की पहली सर्वहारा क्रांति किसको माना जाता है, आपका रूस की क्रांति को माना जाता है, पहला पॉइंट। दूसरा लिखो, इसके कारण यूरोप में आ, वो हो गया, विचारधारा के आधार पर विभाजन हो गया। विचारधारा के आधार पर विभाजन का क्या मतलब हुआ कि क्या पूंजीवादी अर्थव्यवस्था को अपनाएं या आप समाजवादी अर्थव्यवस्था को बनाएं। तो आप सीधे सीधे पॉइंट लिखो, यूरोप में विचारधारा के आधार पर विभाजन हो गया, यानी विचारधारा का विभाजन हो गया यूरोप में, विचारधारा का विभाजन, अभी एक पॉइंट बताऊंगा, उसको मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, ठीक है। विचारधारा के आधार पर यूरोप में क्या हो गया, विभाजन हो गया कि अर्थव्यवस्था कौन सी अपनाई जाए, पूंजीवादी अपनाई जाए या समाजवादी। तीसरा लिखो, समाजवादी विचारधारा का प्रचार इसी के then है, समाजवादी विचारधारा, समाजवादी विचारधारा का प्रचार, विचारधारा का प्रचार हो गया, ठीक है, पूरे विश्व में इसी की वजह से। किसकी वजह से? रूस की क्रांति की वजह से। अब जो है मोस्ट इंपोर्टेंट पॉइंट करना, इस क्रांति की वजह से ही विश्व में आर्थिक आयोजन यानी आर्थिक गतिविधियों का नियोजन करना होगा, यानी प्लानिंग करनी होगी। जैसे योजना आयोग भारत में बनता है, एंड ये सब यूरोप की, ये रूस की देन है, रूस की क्रांति की, कि उसने हर एक टाइम पीरियड के लिए आर्थिक गतिविधियों का प्लान करना शुरू कर दिया। दस साल के अंदर हम ये टारगेट रखेंगे, पाँच साल के अंदर हम ये रखेंगे, तो उसको बोलते हैं आर्थिक नियोजन या आर्थिक आयोजन। और उसने क्या कर दिया, जो अर्थव्यवस्था है वो राज्य के नियंत्रण में, यानी हम लोग प्राइवेट सेक्टर के साथ साथ जो राज्य होगा, जो सरकार होगा, वो भी आर्थिक गतिविधियों का संचालन करेगा, उसके नियंत्रण में चीजें देखी देख रेख की जाएगी। और इसका ये फायदा हुआ, विश्व की जो सबसे बड़ी आर्थिक महामंदी मानी जाती है उन्नीस सौ उनतीस और उन्नीस सौ तीस की, उसमें रूस की अर्थव्यवस्था को ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा, क्योंकि वहाँ राज्य देख रहा था और साथ ही साथ वहाँ एक प्लानिंग के तहत चीज़ें आगे बढ़ाई गई थी और विश्व के देशों ने भी उस चीज़ को माना और आर्थिक गतिविधियों के लिए आर्थिक नियोजन शुरू किया और भारत में भी प्लानिंग कमीशन यानी योजना आयोग उसी की देन था, ठीक है। तो अगला पॉइंट आप लोग इसमें सीधे सीधे लिखोगे, आर्थिक नियोजन व आर्थिक नियोजन, आर्थिक नियोजन व राज्य नियंत्रित अर्थव्यवस्था का प्रारंभ, राज्य नियंत्रित अर्थव्यवस्था इसने भी दी, यानी राज्य के अंदर अर्थव्यवस्था होगी। और इसका सबसे बड़ा फायदा क्या हुआ, लिखो नीचे का डैश करके लिखो इसको पूरा स्क्रीनशॉट लिखने के बाद, इसका सबसे बड़ा फायदा यानी बेनिफिट क्या हुआ, इसका जो फायदा था ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना है इस पॉइंट को, उन्नीस सौ उनतीस तीस की आर्थिक महामंदी, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, उन्नीस सौ उनतीस तीस की आर्थिक महामंदी की आर्थिक महामंदी में रूस को कम प्रभाव पड़ा, रूस को कम प्रभाव। ये क्वेश्चन हो सकता है कि आपसे ये पूछे गए कि विश्व की सबसे बड़ी आर्थिक महामंदी किस वर्ष हुई थी, उन्नीस सौ उनतीस तीस में, ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इस चीज को, ठीक है। तो कम प्रभाव पड़ा तो विश्व के देशों ने भी इस चीज को अपनाना शुरू कर दिया था आर्थिक आयोजन का। और लास्ट पॉइंट लिखो, विश्व पूंजीवादी व पूंजीवादी व समाजवादी अर्थव्यवस्था में, समाजवादी विचारधारा में विभाजित, विचारधारा धारा में विभाजित हो गया था, ठीक है। और इसी ने जो विभाजन हुआ, इसमें पूंजीवादी जो देश थे उनका जो लीडर था वो कौन था, अमेरिका था। पूंजीवादी का लीडर कौन था, अमेरिका था, कि सरकार को कम से कम हस्तक्षेप करना चाहिए और प्राइवेट सेक्टर को जो अपनी उनकी कंपटीशन की भावना उसके अकॉर्डिंग आगे बढ़ना चाहिए। इसका लीडर अमेरिका था, जबकि समाजवादी अर्थव्यवस्था का लीडर जो था वो सोवियत रूस था।
सोवियत रूस था। और इसी विचारधारा के चक्कर में इसका परिणाम हुआ आगे शीत युद्ध यानी कोल्ड वॉर। शीत युद्ध क्या था? एक प्रकार का विचारधारा का युद्ध था कि कौन सी मॉडल बेहतर है, पूंजीवादी व समाजवादी मॉडल बेहतर है या पूंजीवादी, और पूंजीवादी का नेतृत्व कर रहा था अमेरिका, समाजवादी का कर रहा था सोवियत रूस। और जो नए नए देश आज़ाद हो रहे थे, जो स्वतंत्र हो रहे थे, चाहे भारत हो कोई भी हो, उनको अपनी अपनी ओर खींचने का लक्ष्य रखा गया। अमेरिका पक्ष उनको अपनी ओर खींचना चाहता था, रूस रशिया पक्ष उसको अपनी ओर अपनाना चाहता था, और ये मॉडल अपनाया गया कि कौन सा मॉडल बेहतर है। तो नए नए देशों को अपनी ओर खींचने का जो वॉर था उसको बोला जाता है शीत युद्ध। इसमें कोई ऐसी लड़ाई वड़ाई नहीं थी, विचारधारात्मक युद्ध था। और जो राष्ट्र नए स्वतंत्र हो रहे थे, जो इन दोनों गुटों से अपने आप को बचा लिए, उन्हीं को बोला जाता है गुट निरपेक्ष आंदोलन, यानी वो किसी भी गुट में शामिल नहीं हुए, वो सिलेबस में दिया नहीं है। तो ये थे। अब लिखो रूस की क्रांति के संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य, नेहब तथ्य, ठीक है। पहला देखिए, लिखिए समाजवादी शब्द का जनक। पहला क्या लिखोगे? समाजवादी शब्द का सबसे पहले प्रयोग, पूरा लिखना आप लोग, ठीक है। समाजवादी में इतना ही लिखूंगा, आप लोगों ने लिखना है। समाजवादी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किसने किया था? रॉबर्ट ओवेन ने किया था। ये क्वेश्चन आता है पेपर में। रॉबर्ट ओवन, ओवेन ने सबसे पहले समाजवादी शब्द का क्या किया था? प्रयोग किया गया था। और रॉबर्ट ओवेन को ही आदर्श समाजवाद का प्रवक्ता माना जाता है कि आइडल सोशलिज्म कैसा होगा। इसी के नीचे लिखो आदर्श समाजवाद का प्रवक्ता, आदर्श समाजवाद का प्रवक्ता, समाजवाद का प्रवक्ता किसको माना जाता है? रॉबर्ट ओवन को ही माना जाता है, ठीक है। उसको ध्यान रखना, समाजवादी शब्द का सबसे पहले प्रयोग रॉबर्ट ओवन, और इसी को आदर्श समाजवाद का क्या माना जाता है? प्रवक्ता भी माना जाता है। दूसरा आता है वैज्ञानिक समाजवाद का जनक कार्ल मार्क्स। वैज्ञानिक समाजवाद का जनक, वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसको कहा जाता है? कार्ल मार्क्स को। वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसको कहा जाता है? कार्ल मार्क्स को। अब ये मार्क्स यहाँ का नहीं था, रूस का, ठीक है, जर्मनी का था ये। ये एक विचार की विचारधारा देता था विश्व में। ये किसका पक्षधर था? टोटली सर्वहारा वर्ग का। तो वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किसको कहा जाता है? कार्ल मार्क्स को कहा जाता है। ये आपको ध्यान रखना है। साथ ही साथ इसने दो किताबें, दो चीजें लिखी। एक तो दास कैपिटल, इसकी बहुत फेमस किताब है, और दास कैपिटल किसने लिखी है पूछता है तो कार्ल मार्क्स ने, ठीक है। दास कैपिटल की रचना लिखो, दास कैपिटल, ये बहुत फेमस है। कैपिटल किसकी है? कार्ल मार्क्स की। और इसने एक और, इसने और इसके साथ ही एंजल था एक, अब एंजल अब इसमें है नहीं, फ्रेडरिक एंजल उसका नाम था। इन दोनों ने मिलके कम्युनिस्ट जो होते हैं उनके लिए घोषणा पत्र जारी किया था, उसका नाम बोला जाता है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, ठीक है। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो भी इन्हीं की है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, मैनिफेस्टो, मैनिफेस्टो मतलब घोषणा पत्र। ये दोनों चीजें याद रखना। कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में तो मार्क्स के साथ कौन था? एंजल भी था, प्लस एंजल कर देना, फ्रेडरिक एंजल उसका नाम है, एंजल। ये कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में। और कार्ल मार्क्स की सिर्फ क्या है, दास कैपिटल, और ये दोनों की है कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो, इन दोनों ने मिलकर तैयार किया था। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये बहुत बार पूछा भी जाता है, ठीक है। और मार्क्स का ही जो नारा था वो बहुत फेमस कोटेशन है, दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ। किसने कहा था? कार्ल मार्क्स ने। तो लिखो दुनिया के मजदूरों एक हो जाओ का नारा, मजदूरों एक हो जाओ, किसने कहा था? मार्क्स ने। बहुत फेमस है, एक हो जाओ, ये किसका नारा है अपने आप में? कार्ल मार्क्स का है, ठीक है। ये दुनिया के मजदूर एक हो जाओ का नारा किसने दिया पूछता है तो कार्ल मार्क्स ने। अब देखो तीसरा फैक्ट लिखना है, रूस के शासक क्या कहलाते थे? जार कहलाते थे। रूस के शासक क्या कहलाते थे? जार। रूस के शासक क्या कहलाते थे लिख लो, जार कहलाते थे, जार् निकोलस, जार ये जार वो, ठीक है। और फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक भी लिख लीजिए, फ्रांसीसी ये वाला साम्यवाद अलग है, समाजवादी रॉबर्ट ओवन, फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक जो माना जाता है सेंट साइमन को माना जाता है। तो यहाँ लिखो फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक, फ्रांसीसी साम्यवाद किस, फ्रांसीसी साम्यवाद का जनक किसको माना जाता है? कहा मैंने सेंट साइमन को माना जाता है, ये भी आपने लिखना है, ठीक है। सेंट साइमन, सेंट साइमन को फ्रांसीसी साम्यवाद का क्या माना जाता है? जनक माना जाता है। इतना आप लोग जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगला देखते हैं हम, ठीक है। ये पूरा स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगला आप लोगों ने लिखना है फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व किसने किया था? फेबियन सोशलिज्म, क्या लिखोगे अगला? फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व किसने किया था? फेबियन सोशलिज्म, सोशलिज्म, ठीक है, फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व जॉर्ज बर्नार्ड शॉ लिखो, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने क्या किया था? फेबियन सोशलिज्म का नेतृत्व किसने किया था? जॉर्ज बर्नार्ड शॉ ने किया था। और इसी के बाद एक फेबियन सोसाइटी की स्थापना की गई थी, वो कहाँ की गई थी? लंदन में अठारह सौ चौरासी में। अगला लिखो फेबियन सोसाइटी की स्थापना, फेबियन सोसाइटी कहाँ स्थापित हुई थी? ये लंदन में। कब हुई थी? 1884 में इसकी क्या की थी? फेबियन सोसाइटी लंदन में स्थापित की थी, ये भी अपना होता है, ठीक है। तो जारशाही, अगला क्वेश्चन लिखना है, जारशाही व्यवस्था कब समाप्त हुई थी? 1917 में। यानी जो जारशाही व्यवस्था थी वो कब समाप्त हुई थी? जारशाही व्यवस्था समाप्त कब हुई थी? एंड कब हुई थी? 1917 में समाप्त हुई थी। ये भी आपको होना। फिर जार शासक, क्योंकि यहाँ इनके सरकार का पतन हो गया था। और अंतिम जार जो था वो निकोलस द्वितीय था। अंतिम जार कौन था? रूस के शासक बोलते हैं इनको, ठीक है, निकोलस सेकंड, निकोलस द्वितीय था। अंतिम जार शासक कौन था? निकोलस द्वितीय था। क्रांति कब हुई थी रूस की? 1917 में। रूस की क्रांति लिख लीजिए, 1917 में रूस की क्या हुई थी? क्रांति हुई थी। और साथ ही साथ इसका जो तात्कालिक कारण था प्रथम विश्व युद्ध में उसकी हार, किसकी? रूस की। प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय, इसका तात्कालिक कारण माना जाता है।
तात्कालिक कारण क्या था? प्रथम विश्व युद्ध में रूस की पराजय के कारण यहाँ पे क्या हुई थी? तात्कालिक यानी सडन जो उसमें कॉज था। आप इसको जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर देखते हैं हम। अगला आपने लिखना है बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? उस बोल्शेविक क्रांति का नेता कौन था? लेनिन। अगला पॉइंट लिखो, बोल्शेविक, पूरा लिखना आप, ठीक है। बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व लेनिन ने किया था। बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व नेतृत्व किसने किया था? लेनिन ने किया था। कौन था बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व करता? लेनिन था। और ये 7 नवंबर 1917 या अक्टूबर 1917 में यहाँ पे क्या हुई थी? बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किया था लेनिन ने। 1917 में क्रांति हुई थी, ठीक है। कहीं पे लिखा है नवंबर 1917, कहीं लिखा है आपका अक्टूबर 1917। तो आप बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व लेनिन के नीचे लिखो, एक लिख दो आप 7 नवंबर 1917, ब्रैकेट में अक्टूबर 1917 लिखना। 7 नवंबर, अगर डेट सही आता है तो आप जा सकते हैं, वरना अक्टूबर 1917, ये ज्यादा फोकस करना। अगर ये डेट सही आता है तब इसमें जाना है, ठीक है। तो बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था पूछता है, तो आप बता देना लेनिन ने। अब लेनिन क्या करता था, अपने जैसे दुश्मनों को पराजित करने के लिए किसी से भी हाथ मिला सकता था, यानी अवसरवादी था। उसी क्रम में एक बार रूस में कुछ विवाद हुआ था आंतरिक स्तर पर, उनको कुचलने के लिए उसने एक नेता से हाथ मिलाया था। उसने एक सेना का संगठन किया था, उसको बोला जाता है लाल सेना। यानी लाल सेना का संगठन किया किसने किया था? ट्राटस्की ने। अगला लिखो, लाल सेना का संगठन, रूस में लाल सेना का संगठन ट्राटस्की, ट्राटस्की ने किया था, ठीक है। लाल सेना का संगठन किसने किया था पूछता है, ट्राटस्की ने किया था। एक जार एक चर्च और एक रूस का नारा किसने दिया था पूछता है, तो जार्ज निकोलस, जा, जार निकोलस द्वितीय। एक जार एक रूस, मतलब एक चर्च एक रूस का नारा, का नारा किसने दिया था पूछता है, आप बताओगे जार निकोलस सेकंड, जार निकोलस सेकंड के द्वारा इसका क्या किया था, नेतृत्व की, मतलब नारा दिया गया था। एक जार एक चर्च एक रूस का नारा जार निकोलस द्वितीय के द्वारा दिया गया था। अब यहाँ पे मैंने कहा ना आपसे अल्पसंख्यक समूह वगैरह भी थे, तो अल्पसंख्यक समूह के कंपैरिजन में सबसे ज्यादा जो जनसंख्या थी यहाँ पे, यहाँ पे जो रूस में थी उसको बोला जाता है आपका क्या कहते हैं, स्लाव, यानी सर्वाधिक जनसंख्या किसकी थी रूस में उस टाइम, स्लाव लोगों की। सर्वाधिक जनसंख्या किसकी थी, स्लाव लोगों की। स्लाव लोगों की यहाँ पे जनसंख्या क्या थी, सर्वाधिक थी। आप लोगों को ये भी पता होना चाहिए। अब देखिए कुछ और यहाँ पे फैक्ट वगैरह बचते हैं, जैसे एक अन्ना कैरेलिना, कैरेनिना यहाँ पे एक रचना हुई थी, वो लियो टॉलस्टॉय की है। लियो टॉलस्टॉय का नाम आपने सुना भी होगा, तो ये फैक्ट भी पेपर में पूछा जाता है, तो लिख लीजिए अन्ना कैरेनिना किसकी है, अन्ना कैरेनिना, अन्ना कैरेनिना ये किसकी रचना है पूछता है तो आप बता दोगे लियो टॉलस्टॉय की, इंपॉर्टेंट कर देना, लियो टॉलस्टॉय। लियो टॉलस्टॉय की क्या है? अन्ना कैरेनिना, ये किसकी रचना है पूछता है तो लियो टॉलस्टॉय की, फेमस क्वेश्चन है, ठीक है। एक शून्यवाद भी चला था, शून्यवाद का जनक लिख लीजिए क्योंकि ये तथ्य हैं, शून्यवाद का जनक लिख लीजिए, ऐसे ही पढ़ाए जाएंगे, ठीक है। शून्यवाद का जनक बोला जाता है तुर्गनेव को, किसको बोला जाता है? तुर्गनेव को। अब आप कह रहे हो कि सर आजकल इतने साइड में खड़े क्यों होते हैं आप? पहले जब मैं यहाँ रह के ऐसे लिखता था, ऐसे खड़े हो जाता था, तो लोग कहते थे सर आप थोड़ा साइड में खड़े होना, हम स्क्रीनशॉट ले लेंगे, इसलिए मैं आजकल थोड़ा सा साइड होता हूँ, ठीक है। शून्यवाद का जनक किसको माना जाता था? तुर्गनेव को। ये भी आप लोगों को क्या करना है, नोट करना है। आधुनिक रूस का निर्माता किसको कहा जाता है? स्टालिन को। ये लेनिन नहीं है, जब लेनिन चला गया था उसके बाद एक और यहाँ तानाशाह टाइप का आया, उसका नाम था आधुनिक रूस का निर्माता। आधुनिक रूस का निर्माता किसको कहा जाता है? स्टालिन को कहा जाता है, ठीक है, स्टालिन, ये लेनिन नहीं है। आधुनिक रूस का निर्माता स्टालिन को कहा जाता है। ये भी आप लोगों ने क्या करना है, ध्यान रखना है। लेनिन की मृत्यु लिख लीजिए 1924 में, क्योंकि बड़ा नेता था इनका। लेनिन की मृत्यु लिख लीजिए 1924 में लेनिन की क्या हुई थी, अपने आप में मृत्यु हुई थी, आपको ये भी पता है। एक बहुत फेमस क्वेश्चन है, बहुत मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, मदर नामक पुस्तक किसने लिखी है? माँ आया था एक बार क्वेश्चन में, पेपर में, कहीं यूपी वगैरह के पेपर में आया था ये मदर, और हिंदी में उसने लिख दिया माँ नामक पुस्तक किसकी लिखी है। ये बहुत फेमस क्वेश्चन है, ठीक है। इसको बोला था मैक्सिम गोर्की ने। मैक्सिम गोर्की ने क्या लिखी है? मदर नामक पुस्तक। ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, मैक्सिम गोर्की। मैक्सिम गोर्की ने क्या लिखी है? मदर नामक या माँ नामक पुस्तक है। इसको बहुत ज़्यादा क्या करना है आपने, इंपॉर्टेंट कर देना है। और एक इसी के साथ लिखिए राइट्स ऑफ मैन किसकी है? थॉमस पेन की। Rights of man, rights of man किसकी है? थॉमस पेन की। थॉमस पेन की है। राइट्स ऑफ मैन किसकी है? थॉमस पेन की। ये भी आप लोगों ने नोट करना है। स्थायी क्रांति का जनक भी पूछ सकता है, वो है ट्रॉट्स्की, ठीक है। स्थायी क्रांति का जनक, स्थायी क्रांति किससे संबंधित है? ट्रॉट्स्की से। ट्रॉट्स्की से क्या संबंधित है? स्थायी क्रांति, ये भी आप लोगों को पता होना चाहिए, ठीक है। ट्रॉट्स्की से क्या संबंधित है? स्थायी क्रांति है। और लास्ट लिख दो, युद्ध का अंत करो का नारा किसने दिया था प्रथम विश्व युद्ध के दौरान? लेनिन ने। तो प्रथम विश्व युद्ध के दौरान युद्ध का अंत करो नारा, युद्ध का अंत करो, युद्ध का अंत करो का नारा किसने दिया था? लेनिन ने। तो पूरा लिखना, प्रथम विश्व युद्ध के दौरान युद्ध का अंत करो का नारा किसने दिया था? लेनिन ने दिया था। और अंतिम क्वेश्चन लिखो, मार्क्स का आजीवन साथी कौन था? मार्क्स का आजीवन साथी, यानी मार्क्स का जो बहुत साथी था, मार्क्स का साथी कौन था? जीवन भर का एक साथी था, फ्रेडरिक एंजिल बोलते हैं उसको, जिसने मार्क्स के साथ मिलकर कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो लिखी थी, यानी घोषणा पत्र लिखा था फ्रेडरिक एंजिल।
ये था मार्क्स का आजीवन का साथी। इसी के साथ हमारी रूस की क्रांति भी क्या होती है, समाप्त होती है, ठीक है। और इससे संबंधित तथ्य भी हमारे क्या होते हैं, कंप्लीट होते हैं। फिक्र मत करना, कोई पॉइंट छूटा होगा तो मैं उसको बाद में लास्ट की दो वीडियो तो आनी ही आनी है तथ्यात्मक। अब आपका क्या काम होगा, नाइन्थ की एनसीईआरटी से दूसरा या तीसरा चैप्टर है रूस की क्रांति, उसको तैयार कर लेना, इन वीडियो को तैयार कर लेना, आपका क्वेश्चन अब गलत नहीं होने वाला। फिर मिलते हैं कल मोटिवेशनल वीडियो के साथ, जो कि आपका क्या करेगा, जो इम्यूनिटी सिस्टम होगा बेहोशी के अगेंस्ट वो बढ़ाएगा। फिर मिलता हूँ, thank you.